श्रीलंका के कार्यवाहक राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे ने बीते दिनों देश में आपातकाल को लागू कर दिया। उनका प्रशासन सामाजिक अशांति को दूर करने और आर्थिक संकट से निपटने का लगातार प्रयास कर रहा है। अधिसूचना में कहा गया है कि सार्वजनिक सुरक्षा, लोक व्यवस्था की सुरक्षा और समुदाय के जीवन के लिए आवश्यक आपूर्ति और सेवाओं के रखरखाव के हित में ऐसा करना तर्कपूर्ण है। गौरतलब है कि नए राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया शुरू करने के लिए श्रीलंका की संसद की बैठक हुई और संकटग्रस्त राष्ट्र को कुछ राहत देने के लिए ईंधन की एक खेप पहुंची। श्री विक्रमसिंघे पूर्णकालिक राष्ट्रपति पद के लिए शीर्ष दावेदारों में से एक हैं, लेकिन प्रदर्शनकारी चाहते हैं कि वे ये पद छोड़ दें क्योंकि उनके चुने जाने पर और अशांति की संभावना बढ़ सकती है। नौसेना की किलो श्रेणी की पनडुब्बी आईएनएस सिंधु ध्वज को 35 साल की सेवा के बाद बीते दिनों विशाखापत्तनम में सेवा मुक्त कर दिया गया। इसके साथ नौसेना के पास अब सेवा में 15 पारंपरिक पनडुब्बियां ही हैं। नौसेना ने कहा कि इस पनडुब्बी में स्वदेशी सोनार यूएसएचयूएस, स्वदेशी उपग्रह संचार प्रणाली रुक्मणी और एमएसएस इनर्शियल नेविगेशन सिस्टम और स्वदेशी टारपीडो फायर कंट्रोल सिस्टम के ऑपरेशन सहित कई अन्य खूबियां हैं। यह एकमात्र पनडुब्बी है जिसे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा इनोवेशन के लिए chief of naval staff rolling trophy से सम्मानित किया गया है। जून उन्नीस सौ सतासी में नौसेना में शामिल सिंधु ध्वज उन्नीस सौ छियासी और 2000 के बीच रूस से भारत द्वारा ली गई 10 किलो श्रेणी की पनडुब्बियों में से एक थी। इनमें से आईएनएस सिंधु रक्षक अगस्त 2013 में मुंबई बंदरगाह में एक दुर्घटना में खो गया था, जबकि सिंधुवीर को 2020 में म्यांमार में स्थानांतरित कर दिया गया था। नौसेना के बेड़े में अब 7 रूसी किलो श्रेणी की पनडुब्बियां, 4 जर्मन एचडीडब्ल्यू पनडुब्बियां, 4 फ्रेंच स्कॉर्पियन पनडुब्बी और स्वदेशी परमाणु बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी आईएनएस अरिहंत शामिल हैं। स्कॉर्पियन श्रेणी की अंतिम 2 पनडुब्बियां परीक्षण और आउटफिटिंग के विभिन्न स्टेजेस में हैं। किलो श्रेणी की पनडुब्बियां डीजल इलेक्ट्रिक हमले की पनडुब्बियों का एक वर्ग होता है जिसे मूल रूप से 1970 के दशक में डिजाइन किया गया था और सोवियत संघ में सोवियत सेनाओं के लिए बनाया गया था। किलो पनडुब्बियों के इनिशियल एडिशन ने 1980 में परिचालन सेवा में प्रवेश किया और 1990 के दशक के मध्य तक ये बनाए गए।
आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने कहा है कि राज्य सरकार आज़ादी का अमृत महोत्सव के मद्देनज़र हर घर तिरंगा अभियान के तहत हर घर और प्रतिष्ठानों को एक दशमलव छह दो करोड़ राष्ट्रीय झंडे डिस्ट्रीब्यूट करेगी। बीते दिनों केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के साथ मुख्यमंत्रियों के वीडियो कॉन्फ्रेंस में बोलते हुए श्री जगन मोहन रेड्डी ने कहा कि अभियान के दौरान हर घर और प्रतिष्ठान राष्ट्रीय ध्वज फहराने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे। गौरतलब है कि केंद्र सरकार पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के मौके पर एक नेशन वाइड अभियान शुरू कर रही है। इसका नाम हर घर तिरंगा रखा गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आज़ादी का अमृत महोत्सव को नए तरीके से मनाने का फैसला लिया है और हर घर तिरंगा अभियान देशभक्ति की भावना को प्रमोट करेगा। इस अभियान के तहत प्रत्येक नागरिक को अपने घरों में राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा फहराने के लिए सरकार प्रमोट करेगी। यह पहल भारत के संस्कृति मंत्रालय के नोडल मंत्रालय द्वारा आज़ादी के अमृत महोत्सव के एक हिस्से के रूप में शुरू की गई है। भारत में राष्ट्रीय ध्वज को कैसे नियंत्रित किया जाता है, यह फ्लैग कोड 2002 भारत सरकार द्वारा तैयार किया गया है। यह राष्ट्रीय ध्वज के उपयोग, एग्जीबिशन और फहराने पर गाइडलाइन प्रोवाइड करता है। भारत का फ्लैग कोड 26 जनवरी 2002 को लागू किया गया था। केंद्र सरकार ने इस अभियान के मद्देनज़र तीन तरह के झंडों के उत्पादन की व्यवस्था की है और ये डाकघरों में उपलब्ध होंगे और लोग तिरंगे को ऑनलाइन भी खरीद सकेंगे। अफ्रीकी देश घाना ने आधिकारिक तौर पर मार्बर्ग वायरस के दो मामलों की पुष्टि की है, जो इबोला के समान एक संक्रामक बीमारी है। घाना में किए गए परीक्षण पॉजिटिव आए, लेकिन डब्ल्यू एच ओ के अनुसार मामलों की पुष्टि के लिए सेनेगल में एक प्रयोगशाला द्वारा परिणामों को वेरीफाइड किया जाना है। घाना हेल्थ सर्विस वायरस के फैलने की किसी भी जोखिम को कम करने के लिए काम कर रहा है, जिसमें सभी पहचाने गए संपर्कों को अलग करना शामिल है। इनमें से किसी में भी अब तक कोई लक्षण विकसित नहीं हुआ है। यह पश्चिम अफ्रीका में मार्बर्ग का दूसरा प्रकोप है। इस क्षेत्र में वायरस के पहले मामले का पिछले साल गिनी में पता चला था। डब्ल्यू एच ओ ने कहा कि दक्षिणी घाना के क्षेत्र में मरने से पहले दो रोगियों में दस्त, बुखार, मितली और उल्टी के लक्षण देखे गए थे। उन्नीस सौ सड़सठ से अब तक एक दर्जन मार्बर्ग प्रकोप हुए हैं और ये ज़्यादातर दक्षिणी और पूर्वी अफ्रीका में देखे गए हैं। डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि यह फ्रूट बैट से फैलता है और संक्रमित सतहों और सामग्रियों के सीधे संपर्क के जरिए मनुष्यों में फैलता है। आई आई एस सी बेंगलुरु ने बीते दिनों अपने centre for infectious disease research में एक वायरल जीनोम सीक्वेंसिंग प्रयोगशाला का उद्घाटन किया। यह भारत में कोविड नाइन्टीन संकट से निपटने और भविष्य के प्रकोपों के लिए तैयार करने में मदद करने के लिए एक community based fund crypto relief से ग्रांट के साथ स्थापित किया गया।
संस्थान ने कहा कि ग्रांट के जरिए आईआईएससी में मौजूदा वायरल BSL-3 यानी जैव सुरक्षा स्तर 3 सुविधा के विस्तार का समर्थन किया गया। CIDR में कोविड नाइन्टीन अनुसंधान का समर्थन करने के लिए आईआईएससी को 5 करोड़ रुपए का वित्त पोषण किया गया है। प्रयोगशाला सार्स कोव टू वायरस से संबंधित अध्ययनों पर ध्यान केंद्रित करेगी। इनमें वायरस म्यूटेशन और वेरिएंट की निरंतर निगरानी और ट्रैकिंग शामिल है। आईआईएससी के एक बयान में कहा गया है कि विस्तारित वायरल BSL-3 सुविधा SARS CoV two mutant, cell culture और पशु मॉडल में वायरस के वेरिएंट और क्रॉस रिएक्टिव इम्यूनिटी के आकलन पर अनुसंधान का समर्थन करेगी। एक साल से अधिक समय से आईआईएससी का CIDR राज्य और केंद्र सरकार के साथ सक्रिय रूप से काम कर रहा है ताकि कोविड नाइन्टीन RT-PCR clinical services प्रदान की जा सकें और सार्स कोव टू वायरस से संबंधित रिसर्च किया जा सके। नया viral genome sequencing facility centre SARS CoV two virus के विकास और हमारे स्वास्थ्य पर इसके प्रभाव को बेहतर ढंग से समझने के लिए चल रहे प्रयासों को प्रमोट करेगा। मणिपुर के राज्यपाल ला गणेशन ने बीते दिनों पश्चिम बंगाल के राज्यपाल का पदभार ग्रहण किया। श्री गणेशन ने कलकत्ता उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश प्रकाश श्रीवास्तव से शपथ ग्रहण की। श्री गणेशन ने पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल जगदीप धनखड़ के इस्तीफे के बाद राज्य के राज्यपाल की अतिरिक्त जिम्मेदारी संभाली है। श्री धनखड़, जिन्हें राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन द्वारा उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया गया है, उपराष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए हाल ही में अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। गौरतलब है कि संविधान के अनुच्छेद 155 के अनुसार राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से की जाएगी, लेकिन वास्तव में राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा केंद्रीय मंत्रिमंडल की सिफारिश पर की जाती है। राज्य की कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख राज्यपाल यानी गवर्नर ही होता है, जो मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार कार्य करता है। कुछ मामलों में राज्यपाल को विवेकाधिकार दिया गया है। ऐसे मामलों में वह मंत्रिपरिषद की सलाह के बिना भी कार्य करता है। राज्यपाल राज्य में केंद्र का प्रतिनिधि होता है और राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत यानी कि during the pleasure of the president अपने पद पर बना रहता है। वह कभी भी पद से हटाया जा सकता है। हालांकि राज्यपाल की कार्य अवधि उसके पद ग्रहण की तिथि से पाँच साल तक होती है, लेकिन इस पाँच साल की अवधि की समाप्ति के बाद वह तब तक अपने पद पर बना रहता है जब तक उसका उत्तराधिकारी पद ग्रहण नहीं कर लेता। देश में एक नए रक्षा पारिस्थितिकी तंत्र के विकास पर प्रकाश डालते हुए प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने बीते दिनों कहा कि भारत सबसे बड़े हथियार आयातक से रक्षा क्षेत्र में एक बड़े निर्यातक के रूप में तेजी से आगे बढ़ रहा है। डॉक्टर अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर में naval innovation and indigenisation organisation यानी के सेमिनार स्वावलंबन में बोलते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि 21वीं सदी के भारत के लिए भारतीय सेनाओं में आत्मनिर्भरता का लक्ष्य बेहद अहम है। पिछले आठ सालों में हमने न केवल रक्षा बजट में बढ़ोतरी की है, बल्कि हमने ये भी सुनिश्चित किया है कि यह बजट देश में ही रक्षा निर्माण पारिस्थितिकी तंत्र के विकास में उपयोगी हो। आज रक्षा उपकरणों की खरीद के लिए निर्धारित बजट का एक बड़ा हिस्सा भारतीय कंपनियों से खरीद पर खर्च किया जा रहा है। पिछले चार से पाँच वर्षों में हमारे रक्षा आयात में लगभग 21 फीसदी की कमी आई है। आज हम सबसे बड़े रक्षा आयातक से बड़े निर्यातक की ओर तेजी से बढ़ रहे हैं। एनआईआईओ का मकसद आत्मनिर्भर भारत के विजन को ध्यान में रखते हुए रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भरता के लिए नवाचार और स्वदेशीकरण को बढ़ावा देना है। एनआईआईओ एक त्रिस्तरीय संगठन है जिसे naval technology acceleration council NTAC, NTAC के तहत वर्किंग ग्रुप्स और टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट एक्सेलरेशन सेल यानी टीडीएसी में बांटा जा सकता है। केंद्र सरकार ने हाल ही में न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी के मुद्दों पर गौर करने के लिए पूर्व केंद्रीय कृषि सचिव संजय अग्रवाल की अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन किया है। पैनल में किसानों के प्रतिनिधियों के लिए तीन पद अभी खाली हैं, जिन्हें केंद्र द्वारा किसानों की ओर से सिफारिशें मिलने पर भरा जाएगा। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने तीन कृषि कानूनों को रद्द करने के निर्णय की घोषणा करते हुए ये कहा था कि शून्य बजट आधारित खेती को बढ़ावा देने के लिए देश की बदलती जरूरतों को ध्यान में रखते हुए फसल पैटर्न बदलने और एमएसपी को और अधिक प्रभावी और ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए एक कमेटी का गठन किया जाएगा। उन्होंने ये कहा था कि समिति में केंद्र और राज्य सरकारों के रिप्रेजेंटेटिव, किसान, फार्मर साइंटिस्ट और कृषि अर्थशास्त्री शामिल होंगे। इसमें यह भी कहा गया था कि समिति घरेलू उत्पादन और निर्यात का लाभ उठाकर किसानों को उनकी उपज के लाभकारी मूल्य के जरिए उच्च मूल्य सुनिश्चित करने के लिए देश की बदलती आवश्यकताओं के अनुसार एग्रीकल्चर मार्केटिंग सिस्टम को मजबूत करने के तरीकों पर चर्चा करेगी। नेचुरल फार्मिंग पर समिति वैल्यू चेन डेवलपमेंट के लिए कार्यक्रमों और योजनाओं के लिए सुझाव देगी। भविष्य की ज़रूरतों के लिए प्रोटोकॉल वैलिडेशन एंड रिसर्च और भारतीय नेचुरल फार्मिंग सिस्टम के तहत क्षेत्र विस्तार के लिए प्रचार और किसान संगठनों की भागीदारी और योगदान के माध्यम से समर्थन करेगी। फसल विविधीकरण पर पैनल उत्पादक और उपभोक्ता राज्यों के एग्रो इकोलॉजिकल जोन्स के मौजूदा फसल पैटर्न के मैपिंग पर गौर करेगा।
जाने माने कलाकार अच्युतन कुद्दलूर का हाल ही में स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतों के बाद निधन हो गया। 77 वर्षीय अच्युतन कुद्दलूर का जन्म केरल में हुआ था। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत एब्स्ट्रैक्ट वर्क से की और उनकी कई चित्र पत्रिकाओं और किताबों के कवर पर पब्लिश भी हुए। वह एक उत्साही पाठक और लेखक भी थे और मलयालम पत्रिकाओं में उनकी लघु कथाएं प्रकाशित होती थीं। 70 के दशक में श्री कुद्दलूर मद्रास कला आंदोलन में एब्स्ट्रैक्शनिज्म का अभिन्न अंग बन गए। देश के सबसे प्रमुख अमूर्त चित्रकारों में से एक के रूप में उन्होंने देश भर में कई प्रदर्शनियां की और विदेशों में कई शो का हिस्सा भी रहे। वह 32 मिनट की documentary Red Symphony the art of Achuthan Kudallur का भी विषय थे, जिसे गीता हडसन ने बनाया था। डॉक्यूमेंट्री ने कला में उनकी शुरुआती एब्स्ट्रैक्ट वर्क से लेकर उनके अमूर्त चित्रों तक की यात्रा को बखूबी दर्शाया है। चोल मंडल आर्टिस्ट्स विलेज के अध्यक्ष पी गोपीनाथ, जिन्होंने उनके साथ काफ़ी समय बिताया, उन्होंने कहा कि कॉन्टेम्पररी आर्ट में श्री कुद्दलूर के कंट्रीब्यूशन को दुनिया भर में याद किया जाएगा। हाल ही में केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्री श्री अर्जुन मुंडा जी ने गोल कार्यक्रम के बारे में जानकारी दी। वर्तमान में चल रहे संसद के मानसून सत्र में उन्होंने इस कार्यक्रम के विषय में लोकसभा में बताया। गोल यानी गोइंग ऑनलाइन एज लीडर्स जनजातीय कार्य मंत्रालय और मेटा, जो कि पहले फेसबुक था, इन दोनों का एक संयुक्त पहल है। इसका मकसद मेंटोर यानी सलाहकार या प्रशिक्षण देने वाला और मेंटी यानी प्रशिक्षु के कॉन्सेप्ट के जरिए जनजातीय युवाओं और महिलाओं का डिजिटल एम्पावरमेंट करना है। गोल कार्यक्रम के पहले चरण को मई 2020 में शुरू किया गया था। इस चरण में प्रशिक्षुओं को 3 पाठ्यक्रम में 40 घंटे से अधिक की ट्रेनिंग दी गई थी। वहीं दूसरे चरण यानी गोल 2.0 को 28 जून 2022 को शुरू किया गया। इसका मकसद एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देकर और डिजिटल तकनीक का उपयोग करके जनजातीय युवाओं के कौशल को डिजिटल रूप से एडवांस बनाना है। चरण 1 में एक प्रशिक्षक को 2 प्रशिक्षुओं से जोड़कर ऑनलाइन डिजिटल मेंटरशिप की सुविधा दी गई। पहले चरण से प्राप्त शिक्षण के आधार पर दूसरे चरण के डिजाइन में बदलाव किया गया। योजना के तहत प्रशिक्षु बनने के लिए आवेदन आमंत्रित करने की जगह गोल 2 कार्यक्रम जनजातीय समुदाय के सभी लोगों के लिए खुला होगा। इस कार्यक्रम का मकसद जनजातीय युवाओं को फेसबुक लाइव सेशन और एक डिजिटल शिक्षण उपकरण मेटा बिजनेस कोच के जरिए कौशल को बढ़ाना और डिजिटल रूप से सक्षम बनाना है।
वन धन नामक सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के 10 लाख से अधिक सदस्यों पर विशेष फोकस किया जाएगा। वे अपने उत्पादों की बाजार मांग, पैकेजिंग, ब्रांडिंग और मार्केटिंग को लेकर डिजिटल रूप से प्रशिक्षित होंगे। गोल टू विभिन्न क्षेत्रों के उद्योग विशेषज्ञों से लाइव सेशंस के आधार पर जनजातीय युवाओं में ट्रेनिंग के लाभों की अधिकतम भागीदारी को सक्षम बनाएगा। ये कार्यक्रम पूरी तरह से मेटा यानी फेसबुक इंडिया की ओर से फंडेड है। जनजातीय कार्य मंत्रालय ने इस कार्यक्रम के इम्प्लीमेंटेशन के लिए कोई एक्सपेंडिचर नहीं किया है या कोई धनराशि उपलब्ध नहीं कराई है। हाल ही में हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जारी किया गया। इंडेक्स के अनुसार एशियाई देशों जापान, सिंगापुर और दक्षिण कोरिया के पास सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट हैं। गौरतलब है कि कोविड महामारी से पहले इस इंडेक्स में यूरोपीय देशों का बोलबाला था। आपको ये बता दें कि ये इंडेक्स क्वार्टरली जारी किया जाता है। एक जापानी पासपोर्ट एक सौ तिरानवे देशों को हैसल फ्री एंट्री प्रदान करता है। रूसी ट्रेवल डॉक्यूमेंट्स को पचासवें स्थान पर रखा गया है, जिससे रूसी जनता की 119 देशों तक इजी एक्सेस हो सकती है। 80 देशों में पहुंच के साथ चीन उनहत्तरवें स्थान पर है। वहीं भारत का पासपोर्ट रैंकिंग में सतासीवां स्थान है और अफगानिस्तान का पासपोर्ट सबसे कम उपयोगी है, जो धारक को केवल 27 देश ही प्रदान करता है। इस रैंकिंग में जापान को पहला और सिंगापुर सहित साउथ कोरिया को दूसरा स्थान मिला है। हेनले एंड पार्टनर्स साइट दुनिया के 199 पासपोर्टों के लिए रैंकिंग प्रदान करती है, जिनके धारक वीजा मुक्त यात्रा करने वाले देशों की संख्या के अनुसार यात्रा कर सकते हैं। एक विशिष्ट पासपोर्ट जितने देशों तक पहुंच सकता है, वह उसका वीजा मुक्त स्कोर बन जाता है। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के सहयोग से और उनके वैश्विक डेटाबेस से आधिकारिक डाटा के आधार पर हेनले एंड पार्टनर्स ने 2006 के बाद से दुनिया के अधिकांश देशों और क्षेत्रों के वीजा नियमों का विश्लेषण किया है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स अपने नागरिकों के लिए उस देश के सामान्य पासपोर्ट होल्डर द्वारा प्राप्त यात्रा स्वतंत्रता के अनुसार देशों की वैश्विक रैंकिंग होती है। यह 2006 में हेनले एंड पार्टनर्स वीजा प्रतिबंध सूचकांक के रूप में शुरू हुआ और जनवरी 2018 में इसे संशोधित किया गया और इसका नाम बदल दिया गया। भारत और नामीबिया गणराज्य ने आज वन्य जीव संरक्षण एवं सतत जैव विविधता उपयोग संबंधी एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर साइन किया है। इस एमओयू में दोनों देशों के बीच वन्यजीव संरक्षण और सस्टेनेबल बायोडायवर्सिटी उपयोग पर जोर दिया गया। इस एमओयू के तहत वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन और सस्टेनेबल बायोडायवर्सिटी उपयोग को प्रमोट करने के लिए म्यूचुअल बेनिफिशियल रिलेशनशिप को बढ़ाया जा सकेगा।
यह म्यूचुअल ऑनर, संप्रभुता, समानता और भारत तथा नामीबिया के सर्वोच्च हितों के सिद्धांतों पर आधारित है। मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग में विभिन्न बातों को शामिल किया गया है, जैसे कि बायोडायवर्सिटी प्रोटेक्शन, जिसमें चीते के प्रोटेक्शन पर जोर दिया गया है। साथ ही चीते को उनके पुराने इलाके में दोबारा स्थापित करना है जहां से वे विलुप्त हो गए। अच्छे तौर तरीकों को साझा करके वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन और सस्टेनेबल बायोडायवर्सिटी उपयोग भी इसमें शामिल है। चीते की मौजूदगी अफ्रीका के दक्षिणी हिस्से जैसे कि दक्षिण अफ्रीका, नामीबिया, बोत्सवाना और जिम्बाब्वे में है, जहां वे प्रासंगिक पारिस्थितिकीय जलवायु विविधता में रहते हैं। इसके मॉडल पर भारत में चीते के लिए स्थान बनाया जा रहा है। इसके तहत चीते के लिए ऐसा माहौल तैयार किया जाएगा जो उसके अधिक से अधिक अनुकूल हो। विश्लेषण से पता चलता है कि दक्षिण अफ्रीका के जिस वातावरण में चीते रहते हैं, उसे देखते हुए भारत के मध्य प्रदेश में स्थित कूनो राष्ट्रीय उद्यान उनके प्राकृतिक हैबिटेट के लिए सर्वाधिक अनुकूल है। वर्ष 2020 में सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शंस के अनुरूप भारत में चीते को दोबारा स्थापित करने का कार्य पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अधीन एनटीसीए यानी नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी कर रही है तथा उसका मार्गदर्शन सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नामित एक्सपर्ट कमेटी कर रही है। आईआईटी दिल्ली के शोधकर्ताओं ने भारत में उन क्षेत्रों की पहचान करने वाला एक मैप विकसित किया है। वर्षा के कारण होने वाले मिट्टी के कटाव की सबसे अधिक संभावना वाले क्षेत्र असम और मेघालय में स्थित हैं, जिनमें ज़्यादातर दोमट, गाद दोमट और रेत मिट्टी दोमट बनावट वाले इलाके हैं। मेघालय में पूर्वी खासी पहाड़ियों पर स्थित लैटकंस्क्यू और चेरापूंजी क्षेत्रों में वर्षा होने वाली मिट्टी के कटाव के लिए सबसे अधिक संवेदनशील क्षेत्र हैं। सबसे कम असुरक्षित क्षेत्र लद्दाख में शाही कांगड़ी पर्वतीय क्षेत्र है। भारत में कुल नष्ट हुई मिट्टी का एक बड़ा कारण वर्षा से होने वाले मिट्टी के कटाव को माना जाता है। हालांकि भारत में वर्षा के क्षरण का वर्तमान आकलन बड़े पैमाने पर वर्षा गेज रिकॉर्डिंग और सर्वेस पर आधारित रहता है। वहीं ग्रेडेड वर्षा डेटा सेट का उपयोग करके भारत में वर्षा क्षरण का पहला ऐसा राष्ट्रीय स्तर का आकलन किया जा रहा है जो वर्षा प्रेरित क्षरण को समझने और इसे कम करने में सहायक होगा। एक घंटे के अस्थायी पैमाने पर भारतीय monsoon data assimilation and analysis IMDAA दैनिक पैमाने पर भारत मौसम विज्ञान विभाग डेटा और स्टेशन डेटा के साथ global climate hazards group infrared वर्षा सहित कई डेटा सेट का उपयोग करके यह नक्शा विकसित किया गया है।
अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ यानी एफआईएच ने बीते दिनों भारतीय प्रशासक नरिंदर बत्रा के पद से इस्तीफे के बाद मिस्र के सईफ अहमद को अपना कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त किया है। बत्रा ने हाल ही में एफआईएच के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था और भारतीय ओलंपिक संघ आईओए के प्रमुख के पद से भी इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने अपनी अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की सदस्यता भी छोड़ दी थी। एफआईएच ने एक बयान में कहा कि सर्वसम्मति से अहमद को दो दिवसीय वर्चुअल कांग्रेस के दौरान 5 नवंबर को नए चुनाव होने तक अपना अंतरिम प्रमुख नियुक्त किया गया है। बत्रा 2016 में एफआईएच के अध्यक्ष बने थे और पिछले साल ही 2024 तक दूसरे कार्यकाल के लिए इस पद को प्राप्त किए थे। आगामी एफआईएच कांग्रेस वस्तुतः योजना के अनुसार 4 से 5 नवंबर 2022 को होगी और अध्यक्ष का चुनाव 5 नवंबर को होगा। आपको बता दें कि अगला एफआईएच हॉकी पुरुष विश्व कप जनवरी 2023 में ओडिशा के भुवनेश्वर और राउरकेला में होने की योजना है। गौरतलब है कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ आउटडोर हॉकी और इंडोर हॉकी को संचालित करने वाला एक इंटरनेशनल बॉडी है। 1924 में स्थापित एफआईएच का हेडक्वार्टर स्कॉटलैंड में है। असम सरकार ने हाल ही में व्हीकल रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट और ड्राइविंग लाइसेंस जारी करने के लिए एक नई ऑनलाइन प्रणाली शुरू की है। इस प्रणाली के तहत अब लोगों को बार-बार परिवहन कार्यालय जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यह प्रणाली पहले के चिप आधारित स्मार्ट कार्ड की जगह क्यूआर कोड आधारित होगी। इसे केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्रालय की अधिसूचना के अनुरूप बनाया गया है। इसमें एम्बेडेड क्यूआर कोड के साथ नई आरसी में टॉप लेयर के नीचे guilloche pattern, micro line, watermark और होलोग्राम जैसी अतिरिक्त सुरक्षा विशेषताएं होंगी। क्यूआर कोड आधारित ड्राइविंग लाइसेंस का लाभ यह है कि कोई भी ट्रैफिक कर्मी या कानून प्रवर्तन एजेंसी मोबाइल फोन के साथ क्यूआर कोड को स्कैन करके कार्ड धारक के डाटा को आसानी से सत्यापित कर सकता है। डीलर पॉइंट्स पर आरसी की छपाई और डिलीवरी के जरिए ड्राइविंग लाइसेंस न केवल बिचौलियों की भूमिका को समाप्त करेगा, बल्कि पूरे सिस्टम में ट्रांसपेरेंसी भी लाएगा। एक्सपर्ट्स का कहना है कि नई प्रणाली की शुरुआत के बाद हर साल लगभग 10 से 15 लाख मोटर चालक इससे लाभान्वित होंगे। इटली के प्रधानमंत्री मारियो द्राघी ने हाल ही में राष्ट्रपति सर्जियो मटेरेला को अपना इस्तीफा सौंप दिया। ऐसा माना जा रहा है कि उनके इस्तीफे से अक्टूबर में चुनाव का रास्ता निश्चित तौर पर खुल जाएगा। इटली की सरकार बीते दिनों गिर गई जब द्राघी के तीन मुख्य सहयोगियों ने विश्वास मत खारिज कर दिया। राजनीतिक संकट ने इटली में महीनों की स्थिरता को समाप्त कर दिया है। गौरतलब है कि पूर्व केंद्रीय बैंकर द्राघी ने यूक्रेन पर रूसी आक्रमण के लिए यूरोपीय प्रतिक्रिया को अपना समर्थन दिया था। इसके अलावा वैश्विक वित्तीय बाजार में इटली की स्थिति को उन्होंने और मजबूत किया था। द्राघी ने पिछले हफ्ते ही अपना इस्तीफा दे दिया था जब उनके एक साथी विश्वास मत में उनका समर्थन करने में विफल रहे थे। यदि राष्ट्रपति चुनाव की घोषणा करते हैं तो द्राघी कार्यवाहक प्रधानमंत्री के पद पर बने रहेंगे। इसरो यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने अपने मेजर मिशंस के लिए नई डेडलाइंस निर्धारित कर ली हैं।
बताया जा रहा है कि गगनयान मिशन के लिए एबॉर्ट डेमोन्स्ट्रेशन इस साल के अंत में होगा। यह पहला एबॉर्ट डेमोन्स्ट्रेशन मिशन होगा। इसके बाद अगले साल के फर्स्ट क्वार्टर में पहला सोलर मिशन और तीसरा लूनर मिशन होगा। साथ ही स्पेस ऑब्जर्वेटरी मिशन एक्सपोसैट भी अगले साल के लिए ही निर्धारित किया गया है। इनके बाद 2024 के थर्ड क्वार्टर में स्पेस डॉकिंग एक्सपेरिमेंट किया जाएगा। स्पेस डॉकिंग उस प्रोसेस को कहा गया है जिसमें दो अलग-अलग लॉन्च किए गए अंतरिक्ष यानों को जोड़ा जाता है। इसे मुख्यतः मॉड्यूलर स्पेस स्टेशन स्थापित करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। गौरतलब है कि एबॉर्ट मिशन उन सिस्टम्स को टेस्ट करेगा जो अंतरिक्ष यान की विफलता के दौरान बीच उड़ान से क्रू के सदस्यों को बचने में मदद कर सकते हैं। आपको बता दें कि 2018 में इसरो ने पैड एबॉर्ट टेस्ट किया था, जिसमें लॉन्च पैड पर इमरजेंसी की स्थिति में क्रू के सदस्य अंतरिक्ष यान से बच के निकल सकते हैं। वहीं आदित्य एल वन मिशन यानी सोलर मिशन में एक इंडियन स्पेसक्राफ्ट को सूर्य और पृथ्वी के बीच 1.5 मिलियन किलोमीटर दूरी पर स्थित एल वन पॉइंट तक ले जाया जाएगा। आपको बता दें कि किन्हीं दो सेलेस्टियल बॉडीज़ के बीच पांच लैग्रेंजियन पॉइंट्स होते हैं, जहां दोनों बॉडीज़ द्वारा सैटेलाइट पर लगने वाला ग्रेविटेशनल पुल उस फोर्स के बराबर होता है जो सैटेलाइट को बिना फ्यूल खर्च किए ऑर्बिट में रखने के लिए आवश्यक होती है। एक्सपोसैट की बात करें तो यह एस्ट्रोसैट के बाद स्पेस में भारत की दूसरी एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी होगी, जो कॉस्मिक एक्सरेज के अध्ययन में मदद करेगी। इसी तरह तीसरा लूनर मिशन चंद्रयान थ्री एक लैंडर रोवर मिशन होगा, जिसका मुख्य उद्देश्य चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करना है। झारखंड की पूर्व गवर्नर द्रौपदी मुर्मू देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति बन गई हैं। ओडिशा के मयूरभंज की रहने वाली द्रौपदी मुर्मू पहली आदिवासी महिला हैं जो राष्ट्र के सर्वोच्च संवैधानिक पद पर पहुंची हैं। इसके साथ ही वे देश की दूसरी महिला राष्ट्रपति बनी हैं। गौरतलब है कि मुर्मू सबसे कम उम्र की और आज़ादी के बाद जन्म लेने वाली भारत की पहली राष्ट्रपति हैं। मुर्मू ने राष्ट्रपति चुनाव में चौंसठ फीसदी वोटों के साथ प्रभावी जीत दर्ज की। आइए अब एक नज़र इनके जीवन पर डाल लेते हैं। इनका जन्म 20 जून उन्नीस सौ अंठावन को ओडिशा के मयूरभंज जिले के बैदापोसी गांव में हुआ था। वे आदिवासी संथाल परिवार से आती हैं। इनके पिता का नाम बिरंची नारायण टुडू है। पति और दो बेटों के निधन के बाद इन्होंने अपने घर को एक बोर्डिंग स्कूल में बदल दिया। उन्नीस सौ चौरानवे में मुर्मू ने एक टीचर के रूप में अपने करियर की शुरुआत की। बाद में ओडिशा के सिंचाई विभाग में एक क्लर्क के पद पर भी इन्होंने नौकरी की और फिर उन्नीस सौ संतानवे में इन्होंने रायरंगपुर नगर पंचायत के पार्षद चुनाव में जीत दर्ज की और ऐसे उनके राजनीतिक जीवन की शुरुआत हुई। मई 2015 में वे झारखंड की नौवीं राज्यपाल बनी।
झारखंड की पहली महिला राज्यपाल होने के साथ ही वे किसी भी भारतीय राज्य की राज्यपाल बनने वाली पहली आदिवासी हैं। बताया जा रहा है कि मुर्मू की जीत के बाद दिल्ली में विजय जुलूस निकाला जाएगा। किसी राष्ट्रपति की जीत के बाद ऐसा पहली बार होगा। गौरतलब है कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का कार्यकाल 24 जुलाई की मध्यरात्रि को खत्म हो रहा है। 25 जुलाई को द्रौपदी मुर्मू नए राष्ट्रपति के रूप में शपथ ग्रहण करेंगी। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने वित्त वर्ष 2022-23 के लिए भारत के जीडीपी ग्रोथ रेट को 7.5 फीसदी से घटाकर 7.2 फीसदी कर दिया है। आपको बता दें कि इससे पहले अप्रैल में एडीबी ने सेंट्रल बैंक द्वारा मौद्रिक नीति की संभावित सख्ती और बढ़ी हुई महंगाई दर के अनुमान को देखते हुए वृद्धि दर में यह कटौती की है। एडीबी ने भारत के लिए अपने महंगाई दर का अनुमान वित्त वर्ष 2022-23 के लिए 5.8 फीसदी से बढ़ाकर 6.7 फीसदी कर दिया है। ये अनुमान रूस और यूक्रेन के बीच चल रहे युद्ध के कारण आवश्यक वस्तुओं के बढ़े दाम को देखते हुए लगाया गया है। एडीबी ने 2022 के लिए अपनी एशियन डेवलपमेंट आउटलुक रिपोर्ट में यह भी कहा कि निजी खपत में नरमी और मैन्युफैक्चरिंग में गिरावट से भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट 2021-22 की चौथी तिमाही जनवरी से मार्च में 4.1 परसेंट रही। रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत पर कोविड 19 के लिए नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का असर हुआ है। इसके कारण वित्त वर्ष 2021-22 के लिए जीडीपी वृद्धि अनुमान को अमेंड कर 8.9 परसेंट से 8.7 परसेंट कर दिया गया। एडीबी ने दक्षिण एशिया के 2022 के लिए जीडीपी वृद्धि अनुमान को 7 फीसदी से कम कर 6.5 फीसदी कर दिया। वहीं 2023 के लिए इसे 7.4 फीसदी से घटाकर 7.1 फीसदी किया गया है। इसका मुख्य कारण श्रीलंका में आर्थिक संकट और हाई इन्फ्लेशन तथा भारत में मौद्रिक नीति को कड़ा किया जाना है। गौरतलब है कि एशियाई विकास बैंक एक क्षेत्रीय विकास बैंक है, जिसकी स्थापना 19 दिसंबर 1966 को एशियाई देशों के आर्थिक विकास के लिए की गई थी। यह bank UN Economic Commission for Asia and Far East और गैर क्षेत्रीय विकसित देशों के सदस्यों को सम्मिलित करता है। इस बैंक की स्थापना 31 सदस्यों के साथ हुई थी। अब सदस्यों की संख्या अड़सठ हो गई है। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय मनीला, फिलीपींस में है और इसके रिप्रेजेंटेटिव ऑफिसेज पूरे वर्ल्ड में हैं। कॉप 26 के अध्यक्ष रहे आलोक शर्मा के 21 से 22 जुलाई 2022 के भारत दौरे के क्रम में नीति आयोग ने दो महत्वपूर्ण इनिशिएटिव्स की। इनमें से पहली है ई अमृत, यानी accelerated e mobility revolution for India's transportation. यह एक मोबाइल एप्लीकेशन है जिसका मकसद बैटरी चालित वाहनों के प्रति लोगों में अवेयरनेस पैदा करना है।
यूजर्स को ई अमृत ऐप पर कई ज़रूरी इन्फॉर्मेशंस मिल सकेंगी। वे बैटरी चालित व्हीकल्स के लाभों को समझने में सक्षम होंगे। इन व्हीकल्स से होने वाली बचत का पता लगेगा और भारत में बैटरी वाहनों के बाजार और उद्योग से जुड़ी हुई हर सूचना उपलब्ध हो जाएगी। वहीं दूसरी पहल के तहत भारत के बाजार में उन्नत रासायनिक सेल वाली बैटरियों को रीयूज करने और उनकी रिसाइकलिंग करने संबंधी रिपोर्ट जारी की गई। बीते साल यूके के ग्लासगो जलवायु सम्मेलन के निर्णयों पर हस्ताक्षर करने और उसका समर्थन करने वाले बयालीस देशों में भारत भी शामिल है। यूके और अमेरिका के साथ साथ भारत भी सड़क यातायात पर ग्लासगो जलवायु सम्मेलन का सहभागी है। सड़क यातायात संबंधी निर्णयों का लक्ष्य है शून्य उत्सर्जन वाहनों का निर्माण करना, जिनमें दो तीन पहिया वाहन, कारें, वैन और भारी क्षमता वाले वाहन शामिल हैं। इस लक्ष्य के तहत 2030 तक सभी क्षेत्रों में इन वाहनों को सस्ता, आसानी से उपलब्ध और टिकाऊ बनाया जाएगा। कम कार्बन का उत्सर्जन करने वाली अवसंरचना को बढ़ावा देने के लिए नीति आयोग ई वाहनों, बैटरी चार्ज करने की सुविधाओं और बैटरी भंडारण जैसे क्षेत्रों में यूके के साथ सहयोग कर रहा है। लॉन्च के समय कॉप 26 के अध्यक्ष ने उल्लेख किया कि विश्व में तेजी से बढ़ते वाहन बाजार में भारत पांचवां सबसे बड़ा देश है। उसके पास बैटरी चालित वाहनों को अपनाने की अपार क्षमता है। शून्य उत्सर्जन करने वाले वाहनों के विकल्प को अपनाया जा रहा है और इसमें तेजी आ रही है। इस तरह एक लाख से अधिक नए ई मोबिलिटी रोजगार पैदा हो रहे हैं, प्रौद्योगिकी की लागत कम हो रही है, साफ हवा सुनिश्चित हो रही है और आयातित ईंधन पर हमारी निर्भरता कम हो रही है। ईवी पहलों को आरंभ करने के दौरान नीति आयोग के सीईओ ने ईवी इको प्रणाली के तेज विकास, उद्योग जगत की बढ़ती भागीदारी, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और सरकारी नीतियों के समर्थन को रेखांकित किया। उपयोगकर्ताओं को ई अमृत ऐप पर कई जरूरी सूचनाएं मिल सकेंगी। दिनेश गुणवर्धने को श्रीलंका का पंद्रहवां प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। तिहत्तर साल के दिनेश गुणवर्धने एक वरिष्ठ राजनेता हैं। इससे पहले वे श्रीलंका के विदेश मंत्री और शिक्षा मंत्री भी रह चुके हैं। पूर्ववर्ती राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे ने उन्हें अप्रैल में गृह मंत्री बनाया था। श्रीलंका के नए राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे ने उन्हें शपथ दिलाई। गौरतलब है कि विक्रमसिंघे देश के आठवें राष्ट्रपति चुने गए हैं। हाल ही में विरोध के चलते तत्कालीन राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे अपने परिवार के साथ देश छोड़कर भाग गए थे। प्रदर्शनकारियों का मानना है कि गोटाबाया ने देश की इकोनॉमी को अव्यवस्थित कर दिया, इसके चलते देश बैंकरप्ट हो गया है। रानिल विक्रमसिंघे को गोटाबाया के शेष कार्यकाल के लिए राष्ट्रपति चुना गया है। आपको बता दें कि श्रीलंका साउथ एशिया में इंडियन ओशियन के उत्तरी हिस्से में स्थित एक आइलैंड नेशन है। भारत के दक्षिण में स्थित इस देश की दूरी भारत से केवल 31 किलोमीटर है। भारत और श्रीलंका के बीच पाक स्ट्रेट मौजूद है। यह देश भारी आर्थिक संकट से जूझ रहा है।
संसद के मानसून सत्र में the anti maritime piracy bill 2019 को विचार और पारित करने के लिए लिस्टेड किया गया है। यदि यह बिल पारित हो जाता है तो यूएन क्लॉज यानी United Nations Convention Law of the Sea के प्रावधान को घरेलू कानून में लाया जा सकेगा और भारतीय अधिकारी समुद्री डकैती के खिलाफ कार्रवाई करने में सक्षम हो सकेंगे। बिल संयुक्त राष्ट्र समुद्री कानून संधि के मद्देनजर पेश किया गया है। यह एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन से परे के समुद्र यानी भारतीय समुद्री तट से 200 नॉटिकल मील से परे लागू होता है। बिल के मुताबिक पायरेसी का मतलब होता है किसी निजी जहाज या एयरक्राफ्ट के चालक दल या यात्रियों द्वारा निजी मकसद के लिए किसी जहाज, एयरक्राफ्ट, व्यक्ति या प्रॉपर्टी के खिलाफ हिंसा, उन्हें बंधक बनाने या नष्ट करने की गैरकानूनी कार्रवाई करना। पायरेसी में हिंसा के लिए उकसाना या जानबूझकर इस कार्रवाई को आसान बनाना तथा जहाज या एयरक्राफ्ट की पायरेसी में स्वेच्छा से भाग लेना भी शामिल है। पायरेसी करने पर आजीवन कारावास की सज़ा का प्रोविज़न है और अगर पायरेसी में हत्या की कोशिश शामिल है या किसी की मृत्यु हो जाती है तो इसके विरुद्ध डेथ पनिशमेंट का भी प्रावधान किया गया है। अगर कोई पायरेसी के कार्य में हिस्सा लेता है, उसकी योजना बनाता है, उसमें मदद करता है और उसे समर्थन देता है, पायरेसी की कोशिश करता है और किसी दूसरे को पायरेसी में भाग लेने का निर्देश देता है तो उसके लिए चौदह साल की सज़ा भुगतनी पड़ेगी और जुर्माना भरना पड़ेगा।